प्रदानमंदरी मोदी विदिखाई दे रहा है जो अखबार आपको नहीं दिखा पा रही हूँ या फिर जो अखबार आपके घर पर आता होगा उसमें भी आप पहला पन्ना खोलेंगे तो नरेंद्र मोदी ही छपे हुए दिखाई देंगे लेकिन फिर भी नरेंद्र मोदी संसद में खड़े होकर सवा सो करोड देश की जंता के सामने लोक्तंत्र के मंदिर में जूट बोलते हैं आदनियद्द जी मोदी पे भरोसा अकबार की सुर्खियों से पादा नहीं हुआ है मोदी पे ये भरोसा तीवी पर चमकते चहरों से नहीं हुआ है जीवन खपा दिया है पल पल खपा दिया है नरीद्र मोदी बात बात पर जूट बोलते हैं हर बात पर जूट बोलते हैं जबकि सच यह है कि आजादी से लेकर अब तक भारत देश में कोई ऐसा प्रधान मंत्री नहीं हुआ जिसे छपास का और दिखास का इतना बड़ा रोख हो आज तक कोई प्रधान मंतरी ऐसा नहीं हुआ जो इतना बड़ा छवी प्रेमी हो दोस्तों आपको याद होगा कोरोना में जब लोग मर रहे थे भारत के वैज्ञानिकों ने वैक्सीन बनाए उसके बाद मोदी जी ने वैज्ञानिकों को पीछे करके अपने पोस्टर भारत देश के हर गली हर चौराहे पर गड़वा दिये नरेंद्र मोदी जी छवी के इतने बड़े शौकीन है कि मुफ्त राशन के जोले पर अपनी तस्वीर छपवाली मोदी जी छपास के इतने बड़े शौकीन है कि कोरोना वैक्सीन के सर्टिफिकेट्स पर भी अपनी फोटो लगवाली जब लोगों ने ये कहना शुरू कर दिया कि कोरोना से मरने वालों के मृत्यू सर्टिफिकेट्स पर भी अपनी फोटो छपवा लिजे तब जा करके माने अपने एमेरिकी दौरे में कैसे फोटो खचाने के लिए लोगों को धकियाते हुए देखे गए अपने दसियों ऐसे भारती कारेक्रमों में फोटों खचाने के लिए प्रधान मंतरी संघर्ष करते हुए देखे गए प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी के छवी प्रेम की अगर बात करने बैठूंगी तो बताते बताते रात हो जाएगी प्रधान मंतरी नरेंद्रमोदी एकलोते ऐसे प्रधान मंतरी हुए जो मंदिर के गर्ब ग्रह तक कैमरा मैन ले करके पहुच गए दोस्तो मैं सिर्फ हवा हवाई बाते नहीं करती आकडों के साथ आज आपको बताऊंगे कि कैसे नरेंद्रमोदी ने सिर्फ अपना चेहरा चमकाने के लिए भारत देश के लोगों का टैक्स से खटा किया गया पैसा बरबात कर दिया दोस्तो 2014 से 7 दिसंबर 2022 के बीच नरेंद्रमोदी सरकार ने 6491 करोड रुपए विज्यापन पर खर्च के यह जानकारी 13 दिसंबर 2022 को सूचना प्रसारल मंतरी अनुराग ठाकुर ने संसद में दी थी दोस्तो 2014 के बाद से मातर 8 साल 10 महीने में प्रदान मंतरी नरेंद्रमोदी ने विज्यापन पर लगभग 6491 करोड रुपए खर्च किये गए और टीवी मीजिया पर अपनी तस्वीर वाले विज्यापनों में 3260 करोड रुपए खर्च किये गए दोस्तो इस हिसाब से नरेंद्रमोदी अपना चहरा चमकाने के लिए हर महीने किस ना किसी बहाने से 62 करोड रुपए खर्च करते हैं और अगर रोज के हिसाब से अगर निकालेंगे तो 2 करोड रुपए नरेंद्रमुदी हर रोज अपना चेहरा चमकाने के लिए विज्यापन उपर खर्च करते हैं दोस्तो BBC ने भी आर्टि आई लगा करके ये जानकारी मांगी कि कॉंघ्यस ने 10 साल में विज्यापन उपर कितने रुपए खर्च किये और 8 साल में नरेंद्रमुदी ने विज्यापन उपर कितने रुपए खर्च किये दोस्तों जो खुलासा हुआ है वो आपके होश उड़ा देगा कॉंग्रेस ने अपने 10 साल के कारेकाल में कुल 3582 करोट रुपए खर्च किये और नरेंद्र मोदी सरकार ने मात्र 8 साल में कॉंग्रेस से 2 गुना मतलब 6000 करोट रुपए खर्च किये इसके बागजूद प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी संसद में खड़े होकर कहते हैं कि तो इससे साबित होता है कि नरेंद्र मोदी संसद में खड़े होकर अखबारों में फोटो छपवाने टीवी पर अपना चेहरा चमकाने के बारे में जो बोल रहे थे वो सच नहीं था बलकि सच इसके बिलकुल उल्टा है जो आप देश की राश्टरी मीडिया पर कभी नहीं देख पाएंगे दोस्तों कि आपको मालूम है कि सरकार जिन चैनलों से या जिन अखबारों के सत्य से परशान हो जाती है सबसे पहले उसका विज्यापन रुखती है लोकतंत्र में लोगों की जुबाने सेंसर्ड है नरेंद्र मोदी एक भी आलोचना का जवाब नहीं देते गुज्रात दंगो पर बनी BBC डॉक्यमेंटरी को भारत में बैन करवा देते हैं लेकिन नरेंद्र मोदी संसद में आलोचना को शुद्धी यंत्र बताते हैं ये भी अपने आप में सबसे बड़ा जूट है दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही चलते हैं रम रम दुआ सलाम जैहिन चैनल को सब्सक्राइब करिए फेस्बुक पर देख रहे हैं तो फॉलो करना मत भूलिए ट्विटर पर अपनी प्रग्या को एड दे रेट प्रग्या लाइव नाम से खोच कर फॉलो कर लिजेगा सारे लिंक ट्रेस्क्रिप्शन में है नमस्कार